असलावलेकुम आज मैं आपके साथ मिक्सवेज की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ बहुत ही बेसिक रेसिपी है मगर बहुत टेश्टी बनती है तो चलिए शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज सब्सक्राइब करें और कर लिया है दो बड़े आलू लेकर उन्हें भी कट कर लिया है एक मीडियम साइज शिम्ला मिर्च लेकर उसे मेरे क्यूब्स में कट कर लिया है एक चोथाई कप बीन्स है आच से दस फूल गोभी के हैं एक चोथाई कप मटर है 100 ग्राम पनीर है और गरम हो गया है सबसे पह देखिए दो मिनट हो गई है गोभी एड़ कर देते हैं एक मिनट वर फ्राई कर लेंगे देखिए गोभी को फ्राई करते हैं एक मिनट हो गई है इसमें एड़ करेंगे बीन्स मिक्स करेंगे और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे साथ ही एड़ करेंगे शिमला मिर्च और पनीर इन्हें भी हम एक मिनट तक फ्राई करेंगे शिमला मिर्च और पनीर बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं इसलिए हमने इन्हें सबसे बाद में एड़ किया है देखिए पनीर भी अच्छे से fry हो गया है साई सबजों को fry होते है 6-7 मिनट हो गई है सबज़ अच्छे से fry हो गई है यह 90% तक कूक भी हो गई है सभी सबजों को हम निकाल लेंगे fry करने से सबज़ बहुत टेश्टी बनती है देखिए मैंने सभी सबजों को निकाल लिया है देखने में कितनी अच्छी लग रही है बच्चों को भी बहुत पसंद आती है वैसे तो बच्चे सबजे खाना पसंद नहीं करते अगर हम इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे भी खुश हो के खाएंगे मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आई थी जो बाकी का तेल बचा है उसमें एड़ करेंगे हम एक चम्मस जीरा जीरा थोड़ा सा फ्राय हो जाएगा इसमें एड़ करेंगे प्याज मैंने दो मीडियम साइज प्याज लेकिया उन्हें बारी कट कर लिया है पास से छे हरी मिच्ची को मैंने कट कर लिया है ये भी आड़ कर देंगे मिच्ची और प्याज को हम फ्राय कर लेंगे देखिए थोड़ी फ्राय हो गई है इसमें एड़ करेंगे एक बड़ा चम्मस लहसुन द्रग का पेश्ट इसे हम अच्छे से भून लेंगे जब तक इसकी जो रोई स्मेल हो खतम न हो जाए तक भूनेंगे देखिए लहसुन द्रग अच्छे से भून गया है इसमें अड़ करेंगे मसाले एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पावडर एक चम्मच धनिया पावडर एक चोथा चम्मच हल्दी पावडर आधा चम्मच जीरा पावडर एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी कसूरी मेथी से इसका टेस्ट बढ़ जाता है बहुत टेस्टी बनती है आप कसूरी मेथी जरूर एड़ करिएगा साथ ही एड़ करेंगे टमाटर का पेस्ट मैंने दो बड़े टमाटर लेकिए उन्हें पीस लिया था वो एड़ कर देंगे मसाले को अच्छी से भून लेंगे एक चमच नमक एड़ करेंगे मिर्ची और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एड़ करिएगा मुझे सब्जा थोड़ी तीखी पसंद होती है इसलिए मैं थोड़ी मिर्ची जादा एड़ किया है थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसाले को अच्छी से भूल लेगे देखे मसाला अच्छी से भून गया है इसमें एड़ करेंगे मटर यह फ्रोजन है अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्राय करते हुए मटर भी फ्राय कर लें जब हमने सब्जे फ्राय की दिना तो तभी हम मटर को भी फ्राय कर लेंगे जिससे वह थोड़ी पक जाएंगी आधा कब पानी एड़ करेंगे मिक्स करेंगे और एक से डेड़ मिनिट तक पकाएंगे देखिए मटर को मसाले में पकते होगे एक से डेड़ मिनिट हो गई है सबजे एड़ करेंगे सभी सबजे एड़ कर देंगे जो हमने फ्राय करके रखी थी और अच्छे से mix करेंगे देखिए सब्जे अच्छे से mix हो गई है इसे हम cover करके 5-6 मिनट तक पकाएंगे फिलेम को लो रखेंगे cover कर देते हैं देखिए सब्जे को पकते वे 6-7 मिनट हो गई है खोल लेते हैं देखिए माशाला इस देखने में कितनी अच्छे लग रही है अगर आपकी सब्जे अच्छे से नहीं पकी है तो आप थोड़ा पानी और एड़ करके इन्हें और पका ले इसमें एड़ करेंगे एक बड़ा चमश मलाई आपके पास मलाई नहीं है तो आप क्रीम भी आड़ कर सकते हैं मिक्स करेंगे अगर आपको क्रीम या मलाई पसंद नहीं है तो आप इसकी भी कर सकते हैं मलाई आड़ करने से इसका टेश्ट मढ़ जाता है इसमें आड़ करेंगे आदा चमश गरम मसाला थोड़ा हरधनी एड़ करेंगे मिक्स करेंगे और फ्लेम को ओफ कर देंगे यह बहुत ही टेश्टी मिक्स वैज बनती है आप एक बाज रूट ट्राइ करिएगा इंशाला आपकी फैमिली को पसंद आईए और बच्चे भी खुश होके खाएंगे यह प्राठे के साथ रोटी के साथ अब किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आपको मेरी यह मिक्स वैज की रेसीप पसंद आए तो प्लेज लाइक करें शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को हिट करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए आपकी कोई भी वीडियो मिसना हो अलाहाफिज